Students of CBSE board class 10th and class 12, बच्चों एक बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है रिगार्डिंग द न्यू सेशन जो 2023 और 24 है। बच्चों आपके लिए आपको ये पता है कि नया करिकुलम आ गया है, सिलेबस चेंज हो गया, अब आपके बोर्ड का पैटर्न बहुत ज़्यादा ड्रास्टिकली चेंज हो गया है जब से एनईपी यानी कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी लगी है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी चौथी बार लगी है, इससे पहले भी लगी हुई है, ये फोर्थ है जिस बार 2022 वाला जो लगा हुआ है। पहले जो आपका एग्ज़ाम होता था ना करिकुलम, वो 10+2 मॉडल में होता था, टेंथ हो गया फिर प्लस टू। अब जो है नया जो करिकुलम है, नया जो एग्ज़ाम का पैटर्न है वो है 5+3+3+4 सिस्टम, जिसमें 5 में क्या होगा, class 1 class 2 plus pre primary. तो क्लास 1 क्लास 2 तक तो कोई एग्ज़ाम ही नहीं होगा, तो ये 5 इयर्स हो गए। उसके बाद जो 3 इयर्स हैं बचे हुए 3, उसमें ग्रेड 3 से ग्रेड 5 वाले बच्चे आएंगे। अब ग्रेड 3 से ग्रेड 5 वाले बच्चों के लिए जो एग्ज़ाम का जो पहला पैटर्न था जिसमें रट्टा मार लिखना होता था, वो सब अब नहीं होगा। न्यू प्रैक्टिकल बेस्ड एग्जाम, क्योंकि ना वैल्यू बेस्ड स्टडी जो है उसको सीबीएसई प्रमोट कर रही है। Even in class 10th and class 12th it has been promoting. आपने देखा होगा कॉम्पिटेंसी बेस्ड जो क्वेश्चंस थे उसके परसेंटेज इस बार बोर्ड में बढ़ा दी गए, लास्ट ईयर भी बढ़ाया गया था, इस बार और बढ़ा दिया गया है। तो अब सीबीएसई ये चाहती है कि जो बच्चे हैं ना वो कैसे पढ़ें, वो जैसे आप एक्सपेरिमेंट करो, आप खुद से करके देखो। जैसे टेंथ वाले बच्चे जैसे आप कुछ एक्सपेरिमेंट्स करते हो, ट्वेल्थ वाले जैसे सोप फॉर्मेशन है फॉर एग्जांपल, अगर आपको बता दिया जाता है कि सोप फॉर्मेशन कैसे होता है, समथिंग गिविंग एन एग्जांपल, तो आप ना जब याद करते हैं तो भूल जाते हैं कि ये केमिकल था वो केमिकल था, बट जब आप एक्सपेरिमेंटली उसको करके देखते हैं ना, then you don't forget. तो इसीलिए जब आप खुद करोगे एक्सपेरिमेंट तो आपको क्या होता है ना कि आपकी एक तो एपेटाइट रिसर्च इंटरेस्टेड चीज़ों में बढ़ती है कि रिसर्च हम भी कर सकते हैं, क्या हो सकता है, तो खोजी प्रवृत्ति जो है वो इससे बढ़ती है। तो अब आपको क्लास 3 से क्लास 5 वाला जो रेंज है वहाँ पर नया इवैल्यूएशन मेथड, बच्चों के लिए डिबेट, ग्रुप एक्टिविटीज़, प्रेजेंटेशंस, इन सब चीज़ों को प्रमोट किया जाएगा, रोल प्ले। तो जो आपका 1 से 8 तक वाला जो सेक्शन होता है वो तो आपका प्राइमरी विंग होता है, तो 5 + 3 में तो आ गया 3 टू 5, प्लस 3 जो है वहाँ पर 6 टू 8 है, तो 6 टू 8 वाले में भी ऐसे ही एग्जाम कुछ होगा। तो ये हो गया प्राइमरी। अब जो 5 + 3 + 3 + 4 जो है, अब जो बचा हुआ 4 है वो हमारा मेन बोर्ड है, 9th 10th 11th 12th, इसमें 9 10th होता है आपका सेकेंडरी बोर्ड या सेकेंडरी एग्जाम कहते हैं उसको, और जो 11 12th होता है वो होता है सीनियर सेकेंडरी। तो 9th 10th 11th 12th जो है ना, इसका एग्जाम का पैटर्न बहुत ज़्यादा चेंज कर दिया गया है, सॉर्ट ऑफ आप कह सकते हैं कॉम्बाइंड है। 9th और 10th को मिला करके क्या होता है ना कि आपको टू एसेंशियल कोर्सेज करने हैं from each eight curricular area. आठ करिकुलर एरिया है और हर एरिया से दो दो एसेंशियल कोर्सेज आपको करनी है, नाइन्थ में भी और टेंथ में भी, ठीक है। और जो आपके एग्जाम्स होंगे ना, अब ऐसे एक वन बोर्ड टाइप नहीं होगा, छः छः महीने पे एग्जाम्स होंगे, एक सेमेस्टर होगा, फिर छः महीने बाद दूसरा सेमेस्टर होगा। बोर्ड विल डिसाइड कि what will be the weightage that वो देंगे एक सेमेस्टर या दूसरे सेमेस्टर को। जैसे प्रीवियस कोविड के टाइम में ना टर्म वन टर्म टू करके एक एक्सपेरिमेंट किया गया था, सीबीएसई ने किया था, जिसमें उन्होंने वेटेज डिफरेंस किया था। वहाँ पर जो टर्म वन टर्म टू था उसका रीज़न अलग था। रीज़न ये था कि चूँकि कोविड का टाइम है, ठीक है, तो बच्चों एग्ज़ाम दे पाते नहीं दे पाते, उस वजह से एक एग्ज़ाम को ऑब्जेक्टिव बेस्ड किया गया, दूसरे एग्ज़ाम को सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव कंबाइन करके किया गया था। सो दैट इज़ वाई उन्हें फिजिबिलिटी का भी डाउट था कि दो एग्ज़ाम हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, तो इस वजह से वो किया गया था। But that was successfully done. तो अब ये एक नया अप्रोच है, हो सकता है ये अप्रोच सक्सेसफुल हो, नहीं होगा तो फिर चेंजेस किए जाएंगे। तो अब क्या होगा, सेमेस्टर वाइज एग्जाम होगा, यानी कि आपको नाइन्थ टेंथ मिला करके सिक्सटीन कोर्सेज करने हैं, उसी तरीके से एलेवेंथ ट्वेल्थ में भी वही करना है, और वहाँ पर भी एलेवेंथ में भी आपके दो सेमेस्टर्स होंगे, ट्वेल्थ में भी दो सेमेस्टर्स होंगे। तो आपका वन बोर्ड का जो पैटर्न था ना, बोर्ड एग्जाम है, वो हट गया है। इससे बच्चों को थोड़ा सा ईज क्या होगा ना कि सिलेबस विल बी डिवाइडेड। तो सिलेबस अगर पार्टली एक बार एग्ज़ाम दिया, फिर दूसरे सेमेस्टर में दूसरे टॉपिक्स का दिया, तो आपके ऊपर ना ओवरऑल एक बार एग्ज़ाम देने का प्रेशर नहीं होगा। ये एक बेनिफिट है। इसके बाद वक्त ज़्यादा मिलेगा तो आप इलेबोरेटली पढ़ सकते हो। सी सी बी एस ई ने सिलेबस वैसे घटाया है, काफ़ी रिडक्शन किया है, जिससे कुछ प्रॉब्लम्स भी क्रिएट हो गई हैं, क्योंकि अब अभी जो एग्ज़ाम होने वाले हैं, टर्म वन जो बच्चों का होने वाला है या आप सेमेस्टर वन कह लो, स्कूल के जो इंटरनल एग्ज़ाम्स होते हैं, उसमें अब ना टीचर को क्लैरिटी है कि किस टॉपिक में क्या क्या आने वाला है, ना ही स्टूडेंट्स को क्लैरिटी है। और अब की जो आप जेईई मेंस दोगे या फिर आप नीट वाले बच्चे बन दोगे एग्ज़ाम, तो आपको एक सिलेबस की क्राइसिस जनरेट हो गई है कि देखो इवन हर सब्जेक्ट की बात मैं भी नहीं कर पाऊंगी, बट हर सब्जेक्ट में सिलेबस डिक्रीज किया गया है। केमिस्ट्री में भी अब ट्वेल्थ में सिर्फ टेन चैप्टर्स हैं, तो मैं कुछ सारे चैप्टर्स लाइक सॉलिड स्टेट्स ये सब हटा दिया गया है, बट जो आपका जेई होता है या नीट होता है वहाँ पर इनसे क्वेश्चन आते हैं। तो अब क्या है ना कि बेनिफिट ये है कि बोर्ड में आपको ईज हो गया कि सिलेबस हैज़ बीन रिड्यूस्ड, लेकिन आप जो भी साइंस स्ट्रीम सेलेक्ट करते हैं वो जेई नीट सीयूईटी तो फिल करते हैं, वहाँ पर वो पूरा इलेबोरेट डिटेल्ड सिलेबस में एग्जाम लेंगे। तो जो बच्चे कोचिंग ट्यूशन पढ़ते हैं वो तो फिर भी चलो ट्यूशन में पढ़ लेंगे, लेकिन अगर बोर्ड में सिलेबस में होता है ना तो हम ज़्यादा चाव से पढ़ते हैं, अदरवाइज लगता है चलो अभी तो एग्जाम में नहीं आ रहा ना तो थोड़ा ईजिली ले लेते हैं। और जो बच्चे जो अफोर्ड नहीं कर सकते ट्यूशन्स कोचिंग, वो स्कूल में पढ़ के कंप्लीट करते थे। तो अब उन बच्चों पे प्रेशर आ गया कि उन्हें स्कूल में तो पढ़ाया नहीं जाएगा, और एलेवन ट्वेल्थ के जो टॉपिक्स होते हैं वहाँ पर किसी न किसी के समझाने की नीड पड़ती है।
क्योंकि there is a huge difference in the syllabus from nine ten to eleventh and twelfth, क्योंकि बच्चे एलेवेंथ में कोप अप ही नहीं कर पाते सिलेबस से। तो ये जो प्रॉब्लम क्रिएट हुई है न्यू एजुकेशन पॉलिसी, एक ड्रास्टिक चेंज आ गया। समथिंग, कुछ चीज़ें अच्छी हैं, कुछ चीज़ें बुरी हैं। आपको अगर मेरी बातें अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि आपको क्या अच्छा लगा और आपको क्या बुरा लग रहा है। तो exam pattern has been change, keep studying, नए बुक से पढ़िए, रैशनलाइज्ड बुक जो आ रहा है, रैशनलाइज्ड सिलेबस, नए एनसीईआरटी को ही परचेज कीजिए। पुराने वाले लेंगे तो आप कंफ्यूज रहेंगे, जैसे बहुत से बच्चे अभी भी कंफ्यूज हैं। So wish you all the very best. और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो डू सब्सक्राइब द चैनल, और अगर पसंद आई हो वीडियो तो लाइक एंड शेयर भी कर दीजिए।